हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Electronic Study यूट्यूब चैनल पर। आज अपने इस वीडियो में हम बात करेंगे बाल विकास के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। जैसा कि आप सभी को बहुत अच्छे से ज्ञात होगा कि एक और सीरीज़ हमने शुरू की है आपके CTET UPTET की जो परीक्षाएं हैं उनके लिए आप यहाँ से तैयारी कर सकते हैं। पिछली क्लास में हम 15 क्वेश्चंस के बारे में बात किए थे। कितने सवाल थे? 15 सवाल ऑलरेडी हम बात कर चुके हैं। 16 नंबर क्वेश्चन से आज हम बात करना शुरू करेंगे और देखते हैं कि किस किस प्रकार के क्वेश्चंस जो है आज हमें अपने इस पूरे वीडियो ड्यूरेशन में जो है वो देखने को मिलेंगे। सबसे पहले यहाँ पर 16 नंबर क्वेश्चन आपसे कहा है कि अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान किस परिवार से संबंधित हैं? सामाजिक अंतःक्रिया यानी कि सोशल इंटरेक्शन की जब आप बात करते हैं, सूचना प्रक्रियाकरण यानी कि इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग आप बोल लो एक तरीके से, वैयक्तिक यानी इंडिविजुअल है, या फिर व्यवहार परिमार्जन। परिमार्जन का मतलब होता है शुद्धता लेकर के आना, एक तरीके से आपके बिहेवियर में चेंज लेकर के आना। तो जब भी हम अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान को लेकर के बात करते हैं, जब भी इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग की बात होती है, तो ये जो अग्रिम व्यवस्थापक प्रतिमान है ये इंफॉर्मेशन प्रोसेसिंग में ही हमें देखने को मिलते हैं। यहाँ से जो करेक्ट आंसर हमारा आएगा वो बी आएगा। आशा है कि आपने भी बी ही आंसर किया होगा। एक और सवाल आ, सवाल की तरफ चलते हैं। इसमें आपसे इन्होंने पूछा है 17 नंबर में कहते हैं कौशलों के स्थानांतरण के लिए इनमें से कौन सा उपयोगी है। अगर हम स्किल्स के ट्रांसफॉर्मेशन को लेकर के बात करें या ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्किल्स के बारे में बात करें तो रेखीय अभिक्रम करके है, शाखीय अभिक्रम है, कौशल अंतरण एक गति है ना कि उद्देश्य, और यहाँ पर तैयारी और अर्जन करके इन्होंने बताया हुआ है। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, जैसे जब आप रेखीय अभिक्रम के सिद्धांत को लेकर के बात करते हो, शाखीय अभिक्रम का सिद्धांत सिद्धांत, तो आप जब शिक्षण के सिद्धांतों की बात करते हैं तो ये सारे प्रिंसिपल्स देखने को मिलते हैं आपको, ठीक है। जैसे रेखीय वाला है तो आप बोल देते हो कि स्किनर महोदय ने दिया है, ऐसे शाखीय जो है वो किसी और के द्वारा दिया गया। फिलहाल के लिए जब हम कौशल के स्थानांतरण को लेकर के बात करते हैं तो एक गति है ना कि उद्देश्य। बहुत अच्छे से याद रखिएगा, जब हम ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ स्किल्स की बात करते हैं तो एक मोशन, एक गति के तरीके से यहाँ से वहाँ जाना, या एक स्थान से दूसरे स्थान, या एक चीज़ से, मतलब एक विषय के कौशल का दूसरे विषय के कौशल में प्रयोग में आना, कोई उद्देश्य नहीं है आपका, एक गति के रूप में हम इसे कंसीडर करते हैं। तो आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ से आएगा वो सी आएगा। एक और सवाल की तरफ चलते हैं। आपसे क्या पूछा है इसमें, बड़ा अच्छा सा सवाल दिया है और यहाँ पर ये कहते हैं कि निम्न में से कौन सा शिक्षण का सूत्र नहीं है। आपसे बोला है कि शिक्षण के सूत्रों में, यानी कि टीचिंग मैक्सिम्स बोलते हो आप, शिक्षण के सूत्रों को आप टीचिंग मैक्सिम्स कह देते हो। तो अनिश्चित से निश्चित दिया हुआ है, दृश्य से अदृश्य दिया हुआ है, सरल से कठिन की ओर, अनिश्चित से निश्चित यानी कि इंडेफिनिट टू डेफिनिट, दृश्य से अदृश्य मतलब वो चीज़ें विजिबल टू इनविजिबल बोल लो ऐसे में आप, ईजी टू कॉन्क्रीट या फिर निगमन से आगमन, इंडक्टिव टू डिडक्टिव करके आपसे इन्होंने पूछा है। जब दोस्तों हम 18 नंबर सवाल की बात करते हैं, यहाँ पर ये चीज़ें तो आपके शिक्षण सूत्र में शामिल हो जाएंगी, लेकिन जब हम बात करते हैं यहाँ पर कि कोई चीज़ें दिखाई देती हैं, फिर हम जैसे आप दृश्य से अदृश्य वाले को क्या बोल देते हो, एब्स्ट्रैक्ट टू कॉन्क्रीट, मतलब मूर्त से अमूर्त की तरफ। आप इसे मूर्त से अमूर्त की तरफ शिक्षण सूत्र भी कह देते हैं। तो ये तो आपका शामिल ही होगा, लेकिन ये वाली चीज़ आपकी जो डी आपका शिक्षण सूत्र दिया हुआ है, ये आपका फ़िलहाल के लिए इसमें इंक्लूड नहीं होगा, मतलब इसमें आपका शामिल नहीं होगा। उन्नीस नंबर में कहा है शिक्षण सूक्ष्म शिक्षण चक्र का प्रथम पद क्या होता है। जब हम माइक्रो टीचिंग को लेकर के बात करते हैं, माइक्रो टीचिंग साइकिल आपने सुनी होगी, टोटल आपके सिक्स स्टेप्स उसमें देखने को मिलते हैं। सिक्स स्टेप्स में एक स्टेप जो है वो सिक्स मिनट्स का होता है। ऐसे में एक सवाल ये भी बनता है कि जब जब हम माइक्रो टीचिंग की बात करते हैं, कितने मिनट की माइक्रो टीचिंग होती है, तो टोटल जो है सिक्स इंटू सिक्स कितना हो जाएगा, थर्टी सिक्स मिनट्स। ठीक है, ये चीज़ आप याद रखिएगा। फिलहाल के लिए पूछा है कि प्रथम पद इनमें से क्या होगा। तो कोई भी चीज़ है, हम कहीं घूमने जाते हैं, हम किसी विषय की तैयारी शुरू करते हैं, किसी परीक्षा की तैयारी शुरू करते हैं, तो एग्जैक्टली सबसे पहले हम क्या प्लानिंग कर रहे होते हैं, हम योजना बना रहे होते हैं। तो सब, जो सबसे पहला स्टेप हमारा देखने को मिलेगा, जो प्रथम पद देखने को मिलेगा, फर्स्ट स्टेप, वो होगा प्लानिंग। एक और क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बीस नंबर में आपसे कहा है कि निम्न में से कौन सा अवबोध स्तर के शिक्षण में शामिल नहीं होगा। अवबोध स्तर मतलब होता है अंडरस्टैंडिंग लेवल, ठीक है। अनुप्रयोग मतलब एप्लीकेशन, तुलना करना, कंपेयर करने को लेकर के बोला इन्होंने, पृथक्करण मतलब अलग अलग करने की बात हो गई, और अन्वेषण यानी खोज करना, डिस्कवरी, ठीक है, रिसर्च करना, कुछ भी कह सकते हो आप। तो जब हम बात करते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन को लेकर के, अवबोध स्तर के शिक्षण में शामिल नहीं है, आपकी ये सारी चीज़ें अंडरस्टैंडिंग में कि आप अनुप्रयोग भी कर रहे होते हो, आ, में शामिल है पूछा है इन्होंने, ठीक है। आप अवबोध स्तर होता यह है कि कौन सी चीज़ है जिसको आप जब पढ़ेंगे, करेंगे, जानेंगे तो आपको पता चलेगा कि एग्जैक्टली उसमें है क्या, उसमें बातें क्या बताई गई हैं। तो अनुप्रयोग क्या होता है कि कोई चीज़ आ चुकी है, उसके बाद आप एप्लीकेशन यूज़ में लेकर के आ रहे हो। तुलना करना आ चुकी है। सबसे बड़ी चीज़ है अन्वेषण। आप जब किसी चीज़ के बारे में रिसर्च करते हैं तब आपको जाकर के बात या इस बात की जानकारी मिलती है। जैसे थॉमस एल्वा एडिसन को ले लो आप, बल्ब का आविष्कार आविष्कारक जाने जाते हैं आपके, तो उनको जब उन्होंने आविष्कार किया तब उनको इस चीज़ का अवबोध हुआ या फिर उनको इस बात की जानकारी मिली कि एग्जैक्टली बल्ब ऐसे जलता है या कैसे जलता है, ठीक है। तो आपका जो करेक्ट आंसर है वो डी देखने को मिलेगा। एक और सवाल है आपके लिए, यहाँ पर इक्कीस में आपसे पूछा है कि शैक्षिक सुधारों में प्रभावी विकेंद्रीकरण तभी संभव होगा। मतलब अगर एजुकेशनल रिफॉर्म रिफॉर्म्स को लेकर के बात की जाए तो प्रभावी विकेंद्रीकरण यानी कि इफेक्टिव डिसेंट्रलाइजेशन बोला है, ये पॉसिबल कब होगा? जब खंड या संकुल संदर्भ केंद्रों की भागीदारी बने। आपने देखा होगा जो ब्लॉक लेवल के होते हैं या जो संकुल प्रभारी वगैरह होते हैं, वो सारे लोग उसमें क्या होते हैं, शामिल रहते हैं कि कुछ एजुकेशनल रिफॉर्म को लेकर के आया जाए, कुछ शैक्षिक सुधार लेकर के आया जाए, पठन पाठन में कैसे चेंजेस लाए जा सकते हैं और बाकी सारी बातें। और फिर कहते हैं स्थानीय संदर्भ व्यक्ति उपलब्ध हो, मतलब आसपास के लोगों के सहयोग के बिना भी ये काम जो है मुश्किल होता है। अब आसपास के लोगों में आप जोड़ सकते हैं जो गार्जियन है वो, जो पेरेंट्स हैं वो, उनको भी आप शामिल कर सकते हैं। तीसरी बात कही है कि अध्यापक के पास संसाधन और प्रासंगिक सामग्री भी मौजूद हो। एग्जैक्टली जो, जो टीचर पढ़ाना चाह रहा है, जो वो करना चाह रहा है, वो चीज़ें, वो स्टडी मटेरियल भी उनकी उसके साथ में होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए सही उत्तर चुने बोले हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें शैक्षिक सुधार में एक प्रभावी विकेंद्रीकरण, विकेंद्रीकरण मतलब एक स्तर से यहाँ इस स्तर पर भी होना, इस स्तर पर भी पढ़ाई हो, यहाँ पर भी हो, यहाँ पर भी हो, ये विकेंद्रीकरण होता है, डिसेंट्रलाइज करना। और सेंट्रलाइज करने का क्या मतलब होगा, जब अब इन सभी को उठा करके यहाँ पर ले आएंगे, ठीक है। फिलहाल के लिए ए बी सी ये तीनों ही स्टेटमेंट आपके यहाँ से करेक्ट है। आशा है कि आपने भी इसका आंसर डी ही दिया होगा। एक और सवाल की तरफ चलते हैं। 22 नंबर में क्या कहते हैं कि एक छात्र पढ़ रहा है, उसका नाम लेकर किसी ने बुलाया, नाम लेकर बुलाया है, ध्यान दीजिएगा, नाम लेकर किसी ने बुलाया, निम्न में से किस संवेदना द्वारा वह छात्र अपनी अनुक्रिया प्रकट करेगा। अनुक्रिया मतलब रेस्पॉन्स देगा। इनमें से कौन सा सेंसेशन या सेंस जो है के द्वारा वो जो स्टूडेंट है अपने रेस्पॉन्स को जाहिर करेगा। 22 में स्पर्श संवेदना, ध्वनि संवेदना, एक आपका दृष्टि संवेदना या प्रत्यक्षण, प्रत्यक्षण को परसेप्शन करके बोल देते हैं हम। ध्यान दीजिए यहाँ पर ध्वनि संवेदना ही है, एक्चुअली नाम ले रहा है ना, तो नाम कैसे लेगा, बोल कर ही लेगा ना, अदरवाइज तो स्पर्श करने का होता तो छूता, नाम लेता नहीं, फिर ऐसे में दृष्टि केवल देख करके ही काम हो जाता। लेकिन नाम ले रहा है यानी कि कहीं ना कहीं जो साउंड वाली सेंस है वो काम कर रही है ऐसे में, तो ध्वनि संवेदना जो है वो आपको आपके उत्तर के रूप में देखने को मिलेगा 22 में। आगे चलते हैं, यहाँ पे क्या है भाई, इस, इन क्वेश्चंस की बात कर लेते हैं। थोड़ा सा जूम कर देता हूँ मैं, ओके, ये ज़्यादा जूम भी नहीं करने लायक है। चलिए 23 में आपसे क्या पूछा इन्होंने, ये कहते हैं कि पियाजे के सिद्धांत के अनुसार प्राक संक्रियात्मक अवस्था की अवधि क्या है। प्राक संक्रियात्मक प्री ऑपरेशनल स्टेज का जो टाइम ड्यूरेशन है वो पूछा है, जन्म से 2 साल तक, 2 से 7 साल तक, 4 से 8 और ये बोले हैं 5 से 8 साल। आपको मैं बता दूं, जीन विलियम फ्रेड्स पियाजे संज्ञानात्मक विकास की कितनी अवस्थाएं, 4 अवस्थाएं इनके द्वारा बताई गई हैं। सेंसरी मोटर स्टेज जब आप बात करते हो, जिसे हम लोग संवेदी पेशी अवस्था बोलते हैं, दूसरा पूर्व संक्रियात्मक या प्राक संक्रियात्मक जिसे हम प्री ऑपरेशनल स्टेज बोल देते हैं, फिर कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज होता है यानी कि मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है, एंड सबसे लास्ट में जो है वो है स्टेज ऑफ फॉर्मल ऑपरेशन यानी कि औपचारिक संक्रिया की अवस्था। तो आपसे पूछा है कि पूर्व संक्रियात्मक पहले वाली जो है वो जन्म से 2 साल तक होती है, लेकिन जब हम पूर्व संक्रियात्मक अवस्था को लेकर के बात करते हैं तो 23 में जो हमारा आंसर हमको देखने को मिलेगा 2 से 7 साल है।
Zero to two, two to seven, seven to eleven and eleven to fifteen, कुछ इस तरीके से जो है वो चारों अवस्थाओं की समय सीमा देखने को मिलती है। चौबीस नंबर में कहते हैं निम्न में से कौन सी बाद की बाल्यावस्था की बौद्धिक विशेषताओं में शामिल नहीं है। बाद की बाल्यावस्था यानी कि लेटर चाइल्डहुड को लेकर के बात की है और बौद्धिक विकास यानी कि कहीं ना कहीं इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट को लेकर के बात की गई है, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स या प्रॉपर्टीज़ में इंक्लूडेड नहीं होगा। विज्ञान की काल्पनिक कथाओं में अधिक रुचि होना, बढ़ती हुई तार्किक शक्ति, भविष्य की योजना के सूझबूझ या फिर काल्पनिक भयों का अंत। आपसे ये चारों ऑप्शंस दिए हैं, आप लोग अपना अपना आंसर कर रहे होंगे। फिलहाल के लिए मैं आपको बता दूं, इन चारों ऑप्शंस में तीन ऑप्शन ऐसे हैं जो कि बाल्यावस्था या लेटर चाइल्डहुड से रिलेट करते हैं, बट एक अवस्था ऐसी है जो कि आपकी एडोलिसेंस से रिलेट करती है। किससे? एडोलिसेंस से, मतलब किशोरावस्था। इसे आप क्या बोल देते हो? किशोरावस्था। और ये जो आपकी अवस्था है वो है भविष्य की, जब आप योजना की सूझबूझ को लेकर के बात करते हो कि फ्यूचर में क्या करना है क्या नहीं करना है, ये वाली अवस्था एडोलिसेंस में है। तो आपका नहीं पूछा है, नहीं में सी आपके उत्तर के रूप में आपको देखने को मिल जाएगा। एक और सवाल आपसे कहते हैं, ये क्या कहते हैं 25 में कि निम्न में से कौन मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंध है, लैंग्वेज डेवलपमेंट से कौन से मनोवैज्ञानिक हैं जो रिलेट करते हैं। ठीक है, तो आपसे इन्होंने ऑप्शंस में दिया है, बिने का नाम दिया है, नॉम चॉम्स्की का नाम दिया है, पावलो दिया है और मैस्लो दिया है। तो भाषा विकास को लेकर के जब जब हम बात करते हैं तो नॉम चॉम्स्की का नाम आता है, तो आपका करेक्ट आंसर जो है वो यहाँ से बी हो जाएगा। थोड़ा सा ब्लर दिख रहा होगा, मैं इसको अभी ठीक होगा जी। एक 26 नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को किस शीर्षक से सिद्ध किया है। जब एडवर्ड ली थॉर्नडाइक की बात करते हैं, इन्होंने जो अपना प्रिंसिपल दिया है लर्निंग को लेकर के, उन्होंने किस नाम से दिया है? अधिगम प्रयास भूल करके, ट्रायल एंड एरर मेथड बोलते हो आप इसे। संकेत अधिगम है यानी कि सिंपल लर्निंग को लेकर के, संज्ञानात्मक अधिगम यानी कि कॉग्निटिव लर्निंग, स्थान अधिगम यानी कि स्पेशियल कोई भी चीज़ है या स्थान से रिलेटेड कोई भी लर्निंग है। 26 की जब जब हम बात करते हैं, जो एडवर्ड ली थॉर्नडाइक के द्वारा दिया गया है वो प्रयास और भूल का सिद्धांत दिया गया है, तो आपका जो करेक्ट आंसर यहाँ से आएगा वो ए आएगा। एक और सवाल है आपके लिए, एक जब आप ग्रुप एज को लेकर के बात करते हो, ऐसे में एक टोली वाली अवस्था, एक गिरोह की अवस्था किस आयु वर्ग एवं विलंब विकास, विलंब मतलब देरी होता है, विकास से रिलेट करता है। तीन से छः वर्ष और भाषा से रिलेट करेगा, आठ से दस वर्ष समाजीकरण से रिलेट करेगा, नैतिकता से या फिर संज्ञानात्मक। तो language, socialisation, morality and cognitive चीज़ों को लेकर के इन्होंने बात की है। 27 में हम जब जब बात करते हैं यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जब भी गिरोह सदस्य को लेकर के, गिरोह अवस्था की बात होती है तो वो अवस्था आठ से दस साल होती है। और ऐसे में विलंब विकास से किससे रिलेट करती है, तो उस समय बच्चा कहीं ना कहीं समाजीकरण या सोशलाइजेशन या सामाजिक तत्वों के बीच में या समाज के बीच में जा रहा होता है, पहुंच रहा होता है। इसलिए यहाँ पर जो एक प्रॉपर्टी के रूप में चीज़ देखने को मिलेगी वो होगा सोशलाइजेशन। तो सत्ताईस में जो आपको आंसर देखने को मिलेगा वो करेक्ट आंसर बी आएगा। अट्ठाईस में देख लेते हैं भाई, अगले सवाल में आपसे क्या बोला है। अट्ठाईस नंबर में आप देख पा रहे होंगे कि पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक विकास की तृतीय अवस्था निम्न में से कौन सी है। कहीं ना कहीं अभी मैं आपको उन चारों अवस्थाओं के बारे में बता करके आया हूँ कि संवेदी पेशी अवस्था प्राक या पूर्व संक्रियात्मक अवस्था होती है, उसके बाद मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होती है, फिर होती है औपचारिक संक्रिया की अवस्था। तो तीसरी अवस्था कौन सी है? मूर्त संक्रिया की अवस्था, यानी कि कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज। क्या बोल देते हो आप इसे? कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, ठीक है जी ये। और इसकी जो समय सीमा है वो सात से लेकर के ग्यारह year of age, year of age करके आप इसे बोल देते हो। तो जो अट्ठाईस में जो आपका आंसर आपको देखने को मिलेगा वो करेक्ट आंसर बी आएगा। दोस्तों Electronic Study नाम का टेलीग्राम चैनल है, उससे भी आप ज़रूर जुड़े रहें। शाम को सात बजे भी लाइव हम आते हैं आपके प्राइमरी और जूनियर शिक्षक भर्ती की क्लासेस को लेकर के। Electronic Study टेलीग्राम पर सर्च करिएगा और वहाँ से अपने आप को ऐड या ज्वाइन कर लीजिएगा ऐसे में, जिससे कि आपको क्लासेस की नोटिफिकेशन प्रॉपरली मिलती रहे। आपसे पूछा उनतीस में, कहते हैं कि निम्न में से अधिगम में योगदान देने वाले मनोवैज्ञानिक कारकों में कौन सा शामिल नहीं है। अधिगम में योगदान देने वाले मनोवैज्ञानिक कारकों में इनमें से कौन सा शामिल नहीं होगा? प्रेरणा है, रुचि है आपका, अधिगम की इच्छा बोला है, या फिर विषय वस्तु का स्वरूप। सबसे बड़ी चीज़ ये है, अधिगम में योगदान देने को लेकर के बोला है। इंटरेस्ट होना बहुत ज़रूरी है, तभी आप विषय वस्तु की तरफ आएंगे। आपका इंटरेस्ट नहीं होगा तो आप ये वीडियो नहीं देखेंगे, आप स्किप कर देंगे। बहुत ज़रूरी है प्रेरणा। कोई आपको मोटिवेट करेगा नहीं करेगा तो आप खुद से मोटिवेट हो रहे होते हो कि आपको परीक्षा पास करनी है, UPTET CTET REET की है, डी ट्रिपल एस भी पास करना है, MPTET पास करना है। अधिगम की इच्छा, अगर आप में सीखने की इच्छा नहीं है तो भी आप नहीं आओगे यहाँ पे पढ़ने के लिए। बस एक चीज़ है जो अलग हो जाती है, वो है आपका विषय वस्तु का स्वरूप। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये चीज़ आपकी जो है योगदान देने वाले मनोवैज्ञानिक यानी कि साइकोलॉजिकल फैक्टर्स में नहीं आएगा, बस ये चीज़ ध्यान रखिएगा। अलग से आपको फिजिकल फैक्टर्स में अलग से चीज़ें मिल जाएं कि हाँ भाई इतना सिलेबस है आपको करना है, वो बात अलग है, ठीक है। चलिए थर्टी, निम्न में से सामाजिक मूल्य कौन सा है, यानी कि सोशल वैल्यू को लेकर के पूछा है। प्राथमिक लक्ष्य, मूल प्रवृत्ति, इन्नेट करके आप बोल देते हो इन्नेट, सहायतापरक व्यवहार, हेल्पफुल कोई बिहेवियर हो, और आक्रामकता की आवश्यकता, आक्रामक हो जाए आप जो है ऐसे में। जब हम तीस नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं तो सामाजिक मूल्य, सोशल सोसाइटी में लोग होते हैं, दो या दो से अधिक लोगों का समूह होता है, और ऐसे में हम एक दूसरे की क्या कर रहे होते हैं, सहायता कर रहे होते हैं, ये भी कह लो, या सहायता वाली जो भी बात देखने को मिलेगी वो हमें एक सोसाइटी में ही देखने को मिलेगी।
दोस्तों जो भी आप सब्जेक्ट पढ़ना चाह रहे हो ऐसे में कमेंट सेक्शन में आप लिख दीजिएगा। फिलहाल के लिए सीडीपी का, के जो तीस सवाल थे वो हमारे यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। अगला हम हो सकता है हिंदी, इंग्लिश या फिर ईवीएस को लेकर के बात करें। लाइक और शेयर आप वीडियो को कर दीजिएगा बाकियों के साथ में भी। जल्दी ही मिलते हैं आपसे एक और वीडियो में। Thanks for watching.